MS Word 2016 के इस अध्याय में आज आप प्राप्त करेंगे MS Word 2016 का परिचय, साथ ही सीखेंगे MS Word 2016 स्टार्ट करना और जानेंगे quick access toolbar, ribbon, ruler इत्यादि के बारे में। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें, अन्य लोगों के साथ इसे शेयर करें और नई वीडियोस की जानकारी के लिए हमारे YouTube channel को Subscribe करें। MS Word Microsoft Office के सबसे ज़्यादा उपयोग में आने वाले टूल्स में से एक है। एक स्कूल के बच्चे को टाइपिंग सीखना हो या कोई रिपोर्ट बनाना हो, ऑफिस के कर्मचारी को कॉन्ट्रैक्ट लिखना हो या फिर एक बूढ़े आदमी को किताब लिखनी हो या अपने बच्चे को लेटर लिखना हो, सभी के लिए MS Word का इस्तेमाल किया जा सकता है। MS Word के कई वर्जन्स पहले आ चुके हैं और हर नए वर्जन में माइक्रोसॉफ्ट द्वारा कुछ नए फीचर्स ऐड किए जाते हैं। साथ ही उसे कार्य करने की दृष्टि से आसान बनाया जाता है और हर बार और अधिक आकर्षक रूप प्रदान किया जाता है। Word का सबसे बेसिक उपयोग किसी भी टेक्स्ट मटेरियल को टाइप करना और उसे फॉर्मेट करना है। जैसे जैसे हम इसके एडवांस्ड फीचर्स सीखेंगे और नई नई चीजें कर पाएंगे। MS Word 2016 इसके पुराने सभी वर्जन से अधिक उपयोगी है। इसमें कई नए फीचर्स दिए गए हैं जिसकी सहायता से आप अपने डॉक्यूमेंट को बड़ी सरलता से और आकर्षक बना सकते हैं, जैसे डॉक्यूमेंट में ऑनलाइन फोटो या पिक्चर्स इंसर्ट करना, ऑनलाइन वीडियो इंसर्ट करना, स्पेशल इफेक्ट्स का उपयोग करना, वन ड्राइव ऑप्शन की सहायता से डॉक्यूमेंट ऑनलाइन सेव और शेयर करना इत्यादि। तो आइए सबसे पहले आपको Microsoft Word 2016 की प्रारंभिक जानकारी दे दें। स्टार्ट बटन या फिर विंडो बटन पर क्लिक करें, ऑल प्रोग्राम्स में जाएं और यहाँ से Word 2016 पर क्लिक करें। ये Word 2016 ओपन हो गया है। लेफ्ट हैंड साइड में आपको वो डॉक्यूमेंट्स दिखाई देंगे जिन पर आपने पहले काम किया है और उन्हें आपको ढूंढना नहीं होगा, आप डायरेक्टली यहीं से क्लिक करके उनको ओपन कर सकते हैं। यहाँ पर कई तरह की टेम्पलेट्स दी हुई हैं, जैसे polished cover letter, blog spot, student report इत्यादि। इनकी सहायता से आप अपनी पसंद और आवश्यकता के अनुसार अपना डॉक्यूमेंट बना सकते हैं। मान लीजिए हमें थैंक यू कार्ड्स चाहिए, ये अगर टेम्पलेट खोलना है तो इस पर क्लिक करें और उसके बाद क्रिएट पर क्लिक करें। ये देखिए, ये टेम्पलेट ओपन हो गया है। इस पर अभी हमें कोई काम नहीं करना है, इसलिए हम इसको बंद कर देते हैं।
अभी हमने MS Word open करने का एक तरीका देखा था। अब उसे दूसरी तरह से ओपन करना देख लेते हैं। स्टार्ट या अगर विंडो बटन हो तो उस पर क्लिक करें। नीचे सर्च बॉक्स में Word 2016 टाइप करें। देखिए ऊपर ही ये नाम आ गया है। अब आप चाहें तो एंटर प्रेस करके या फिर इस पर क्लिक करके इसे ओपन कर सकते हैं। ये देखिए Word 2016 ओपन हो गया है। इसमें अब हम ब्लैंक डॉक्यूमेंट ले रहे हैं। स्क्रीन पर सबसे ऊपर होता है Title Bar. आप जिस नाम से भी फाइल सेव करते हैं वो नाम यहाँ पर दिखाई देता है। लेफ्ट साइड में यहाँ पर आपको Quick Access Toolbar दिखाई देगा, जिसकी सहायता से आप ज़्यादातर काम आने वाले फीचर्स जैसे सेव, अनडू, रीडू इत्यादि का उपयोग कर सकते हैं। आप इनमें अपनी ज़रूरत के मुताबिक ऑप्शंस ऐड भी कर सकते हैं और जिन ऑप्शंस की उपयोगिता नहीं है उन्हें हटा भी सकते हैं। यहाँ पर आपको Ribbon दिखाई देता है जिसमें फाइल, होम, इंसर्ट आदि टैब्स होते हैं। By default MS Word open करने पर होम टैब सिलेक्टेड रहता है। इन सभी टैब्स में आपको अलग-अलग ब्लॉक और उनके ऑप्शंस मिलते हैं, जैसे होम टैब में क्लिपबोर्ड, फॉन्ट, पैराग्राफ आदि ब्लॉक्स हैं। इसी तरह इंसर्ट टैब में पेजेस, टेबल्स, इलस्ट्रेशंस इत्यादि ब्लॉक्स मिलते हैं और इसी तरह से बाकी के टैब्स में भी आपको अलग-अलग ब्लॉक्स और उसके अंदर कुछ फीचर्स मिलेंगे। यहाँ पर व्यू टैब के पास में टेल मी नाम का एक नया एडवांस्ड फीचर है। इसका उपयोग करने के लिए या तो यहाँ पर क्लिक करें या फिर अपने कीबोर्ड पर Alt plus Q keys press करें। इस ऑप्शन की सहायता से आप MS Word के किसी भी ऑप्शन पर शीघ्रता से पहुंच सकते हैं। मान लीजिए हम सर्च कर रहे हैं पिक्चर ऑप्शन, तो उसका नाम यहाँ टाइप करते ही देखिए ये ऑप्शन यहाँ दिखाई दे रहा है। इस पर क्लिक करके आप इसे यूज कर सकते हैं। राइट हैंड कॉर्नर पर आपको Ribbon डिस्प्ले ऑप्शन मिलता है, जिसकी सहायता से आप इस Ribbon को हाइड या अनहाइड कर सकते हैं। यहाँ पर क्लिक करें। अब यहाँ पर आपको तीन अलग-अलग ऑप्शंस मिलते हैं। अगर आप ऑटो हाइड Ribbon ऑप्शन को चुनते हैं तो ये देखिए Ribbon पूरा हाइड हो गया है और अब जब भी आप वहाँ ऊपर क्लिक करेंगे तो वो फिर वापस आ जाएगा और वापस डॉक्यूमेंट पर काम करते समय क्लिक करते ही वो अपने आप हाइड हो जाएगा। अगला ऑप्शन जो हमको मिलता है वो है शो टैब्स। अगर इस ऑप्शन पर आप क्लिक करते हैं तो ये ऊपर केवल टैब्स आपको नजर आएंगे, उसकी कमांड्स आपको नहीं नजर आएंगी। कमांड्स देखने के लिए आपको जिस भी टैब की कमांड्स चाहिए हो उस टैब पर जाकर के क्लिक करना होगा। ये जैसे हमने होम पर क्लिक किया तो होम टैब से जुड़ी सारी कमांड्स यहाँ आ गई हैं।
डॉक्यूमेंट पर क्लिक करते ही वो वापस गायब हो जाएंगी। और टैब्स और कमांड्स दोनों परमानेंटली बनी रहें तो उसके लिए फिर तीसरा ऑप्शन है शो टैब्स एंड कमांड्स। इस पर क्लिक करते ही आपको टैब्स और कमांड्स ये सब नजर आने लगेंगे और ये अब डॉक्यूमेंट पर काम करते समय हाइड नहीं होगी। इसके बाद आपको यहाँ पर मिनिमाइज, रीस्टोर और क्लोज के बटन मिलते हैं। Ribbon में सबसे पहला टैब होता है फाइल का, जिसमें जाकर आप न्यू, ओपन, सेव इत्यादि ऑप्शंस का उपयोग कर सकते हैं। यदि आप Word 2007 पर काम कर रहे हैं तो ये ऑप्शंस आपको ऑफिस बटन के अंतर्गत मिलेंगे। इस एरो पर क्लिक करने पर आप वापस मेन स्क्रीन पर आ जाएंगे।
यहाँ पर हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल Ruler दी हुई हैं, जिसकी सहायता से आप पैराग्राफ सेटिंग और पेज सेटिंग कर सकते हैं।
यहाँ आपको स्क्रॉल बार मिलेगा, जिससे आप अपने डॉक्यूमेंट ऊपर नीचे स्क्रॉल करके देख सकते हैं। नीचे Status Bar है, जिससे जानकारी मिलती है कि डॉक्यूमेंट में कितने पेजेस हैं और हम किस पेज पर काम कर रहे हैं। साथ ही डॉक्यूमेंट में कितने वर्ड्स टाइप किए हुए हैं वो भी यहाँ पर दिखाई देता है। यहाँ पर डॉक्यूमेंट को देखने के लिए अलग-अलग लेआउट मिलते हैं, जिन्हें हम बाद में समझेंगे। यहाँ पर जूम बटन दिया गया है, जिससे हम अपने पेज की साइज को छोटा या बड़ा करके देख सकते हैं। MS Word 2016 के इस अध्याय के अंतर्गत आपने MS Word 2016 का परिचय प्राप्त किया, साथ ही सीखा MS Word 2016 स्टार्ट करना और जाना quick access toolbar, ribbon, ruler इत्यादि के बारे में। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें, अन्य लोगों के साथ इसे शेयर करें और नई वीडियोस की जानकारी के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को Subscribe करें।